तो जनरल सॉल्यूशन क्या होता है हमारे पास, वो ये होता है y गुना integral factor is equal to q Guna integral factor into d x. यही तो फार्मूला होता है ना। ज़रा इसको देखो आप, क्यू की वैल्यू देखो कितनी है। क्यू की वैल्यू है आपके पास, ये वाली वैल्यू है टू अपॉन एक्स माइनस के वन। ओके, मैंने ये वाली वैल्यू डाली यहाँ, y गुना इंटीग्रल फैक्टर, ज़रा इसको देखो अब आप, y into integral factor, y into integral factor तो ये हुआ इज इक्वल टू क्यू की वैल्यू डाल दी, ये मेरे पास इंटीग्रल फैक्टर की वैल्यू हुई। ओके, एक पावर से तो ये पावर कैंसिल आउट हो जाएगी इसकी, और ये दो बाहर आ गया इंटीग्रेशन से, ऊपर निकला एक्स माइनस वन का square divided by x plus के वन। क्लियर है ना, समझ आती है मेरी बात। अब यहाँ से देखो आप, एक्स माइनस वन के स्क्वायर को मैंने एक्सपेंड किया, जो कि मेरे पास निकल कर के आया एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स प्लस के वन, और मैंने इसको इससे डिवाइड लगा दिया, ठीक है ना। डिवाइड <laughs> लगाने के बाद आपके पास निकलेगा एक्स माइनस के three divided by four, four upon x plus के वन। इस स्टेप से ये स्टेप कैसे निकल करके आया, ज़रा इसको देखते हैं, ठीक है ना। एक्स प्लस के थ्री निकल, एक्स माइनस के थ्री निकल रहा है, प्लस के फोर अपॉन एक्स प्लस के कितना निकल रहा है, one x square minus two x plus one को डिवाइड लगा रहा हूँ मैं। चलो भाई डिवाइड लगा करके दिखाता हूँ। मेरे पास कितना है, x square minus two x plus one को डिवाइड लगाना है मेरे को किससे, एक्स प्लस वन के साथ। एक्स टाइम किया मैंने, कितना निकल कर क्या <coughs> एक्स स्क्वायर प्लस के वन निकल गया। ये तो माइनस हो गया, ये माइनस हो गया घटाने पर ये तो कैंसिल आउट हो चुके। कितना बचा, माइनस के थ्री एक्स। देखो ना भाई यहाँ पे इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करने पे एक्स होगा ना, यहाँ पे माइनस के थ्री एक्स निकल गया और ये हुआ प्लस के वन, ठीक है ना, प्लस के वन। अब जब मैं इसकी इसके इसको मैच करने के लिए माइनस के थ्री से और अब की बार माइनस थ्री टाइम करूँगा तो ये माइनस के थ्री एक्स हो जाएगा, ओके, और माइनस थ्री ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा माइनस के थ्री। और जब मैं इन दोनों को घटाने की कोशिश करूँगा तो यहाँ से कितना निकल करके आएगा, ज़रा इनको घटा करके देखो आप भाई, ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये माइनस का तो प्लस हो चुका, इस माइनस का प्लस हो चुका, ये कैंसिल आउट हो चुका, ये बचा कितना फोर, और फोर को डिवाइड किससे करना है, एक्स प्लस वन से। और यहाँ मेरे पास कितना निकला हुआ है, एक्स माइनस के थ्री, यानी यहाँ ये जो है ये वाला जो स्टेप निकला हुआ है मेरे पास कितना निकला हुआ है भाई, ये ये स्टेप मेरे पास निकला हुआ है एक्स माइनस थ्री और प्लस के साथ ये, समझ में आ गया कैसे निकला, क्लियर है ना। <coughs> मैंने यहाँ यही किया, जो कि मेरे पास निकल करके आया कितना भाई, x minus three divided by four upon x minus x plus के वन।
इधर वाला तो मेरा जो का तू आ गया, ये दो जो का तू है, एक्स का integration x square by two, three का integration three x, four x plus one का integration four log x plus के वन प्लस आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट सी। चाहो तो यही आंसर लिख दो, चाहो एक्स प्लस वन की मल्टीप्लाई इधर कर दो। ओके, आप यहाँ आंसर लिख सकते हो, दोनों का सेम मतलब निकलता है। कोई अगर डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन के अंदर क्वेश्चन को डालिए, I will help you. ठीक है ना, समझ आ चुका होगा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ये है कि सॉल्व द differential equation. अभी बार आपकी differential equation दे रखी है one minus x square d y by d x plus x y is equal to a x. Okay, मैंने वही किया, वन माइनस एक्स स्क्वायर से इसको डिवाइड कर दिया सबसे पहले, ये निकल कर क्या आया d y by d x, x y divided by one minus x square, और ये a y divided by one minus x square. इसकी कंपेयर मैंने डायरेक्ट, इस इक्वेशन की जो कंपेयर है मैंने डायरेक्ट किससे की भाई, I am comparing this equation by, I am comparing this equation by standard equation. Standard equation से कंपेयर करने के बाद मैंने पी और क्यू की वैल्यू निकाली यहाँ से। ओके, और पी और क्यू की वैल्यू जो भी निकल करके आएगी मैं अभी आपको बताता हूँ। मैंने स्टैंडर्ड इक्वेशन से इसका कंपेयर किया और कंपेयर करने के बाद मेरे पास पी और क्यू की वैल्यू देखो आगे लिखी हुई होंगी। ये स्पेस मैंने जानबूझ करके छोड़ रखा है इतना, यहाँ होगी पी और क्यू की वैल्यू पक्का। ओके, ये मेरा इक्वेशन है, देखो ये मेरे पास जो है क्या है, ये मेरे पास पी की वैल्यू निकल करके आई, यही तो था ना क्वेश्चन आपका, और ये मेरे पास क्यू की वैल्यू निकल करके आई। ठीक है ना, देख लो आप, क्वेश्चन आपका यही है, one minus x square d y by d x plus x y is equal to a x. P की वैल्यू निकल गई, क्यू की वैल्यू निकल गई। अब मेरे को चाहिए इंटीग्रल फैक्टर। इंटीग्रल फैक्टर का फार्मूला होता है e to the power integration x upon one minus x square. Okay, गौर करो आप, इसके अंदर सिंपल सा तरीका है, मैंने ऊपर दो से मल्टीप्लाई करा, दो से डिवाइड कर दिया इसको, और नीचे का डिफरेंशिएशन ऊपर रखा हुआ है अब। ओके, ज़रा समझने की कोशिश करना। <coughs> मैंने इसको दो से मल्टीप्लाई किया, दो से डिवाइड किया, यहाँ दो से मल्टीप्लाई, दो से डिवाइड, नीचे का डिफरेंशिएशन ऊपर, नीचे वाले को मैंने टी मान लिया, यानी मैंने क्या करा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये तो सिंपल सा मेथड है यार, वन माइनस एक्स स्क्वायर को मैंने क्या माना, टी मान लिया, इसका डिफरेंशिएशन माइनस के two x into d x is equal to d t हो चुका आपके सामने है। ओके, ठीक है ना, ये वाली वैल्यू मैंने यहाँ पुट की, मैंने वैल्यू पुट की <coughs> और जैसे ही वैल्यू मैंने यहाँ पुट की, ये मेरे पास निकल कर क्या, ई तो है ही, ये माइनस के वन अपॉइंट टू तो बाहर आ चुका। ओके, और चाहे तो आप minus one upon two question के अकॉर्डिंग ही जो है किससे divide minus one upon two से गुणा और वन अपॉइंट टू से भाग कर लो आप, और भी आसान हो जाएगा आपके लिए। ठीक है ना, समझ आती है मेरी बात? ओके, तो ये निकल कर क्या है, इसका डिफरेंशिएशन लॉग में पहुंच चुका। अब इसकी पावर जो है ना, लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करके इसकी पावर माइनस के वन, लॉग की power minus one upon two आ जाएगी, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। मेरे पास निकल करके आएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर माइनस के वन अपॉइंट टू होगी, और माइनस के वन अपॉइंट टू को मैं इसको सीधा सीधा लिख सकता हूँ one upon under root one minus x square. Clear? Basic formula हमारे पास क्या होता है? फार्मूला हमारे पास होता है वाई गुना integral factor is equal to integration of Q Guna integral factor. Q की वैल्यू देखो आप, आपके पास क्यू की वैल्यू बिल्कुल साफ साफ दिख रही है। This is the value of Q, ये क्यू की वैल्यू है यहाँ पे। Okay, this is the value of Q और this is the value of integral factor. ये मेरा इंटीग्रल फैक्टर था I F. Clear है ना? चलो अब मैं यहाँ से आगे की तरफ <laughs> चलता हूँ भाई, मेरी तबीयत ठीक नहीं है यार पिछले पाँच छः दिन से, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है। देखो आप, ए तो कांस्टेंट है, बाहर आ गया इंटीग्रेशन से, ऊपर बचा मेरे पास एक्स और one minus x square, one minus x square की पावर कितनी, थ्री अपॉइंट टू बन गई। अब आप इस चीज़ को गौर करो, वन माइनस एक्स स्क्वायर को अगर मैं टी मान लूँगा, इसका डिफरेंशिएशन ऊपर रखा हुआ है, ओके, मैंने वही किया। आप कहो तो मैं अलग से निकाल करके भी दिखा दूंगा। ओके, इस राइट हैंड ने क्या किया, इसको माइनस दो से मल्टीप्लाई किया और दो से इसको गुणा कर दिया, माइनस दो से मल्टीप्लाई और माइनस दो से डिवाइड कर दिया, ताकि आपका क्वेश्चन बहुत आसान हो जाए। और ये जो पावर है इसको ऊपर लेकर के गया। अब इसको इसने टी मान लिया, इसको टी मानने के बाद इसका, इसका डिफरेंशिएशन ये रखा हुआ है, सब्सटीट्यूशन मेथड है, वन माइनस एक्स स्क्वायर को इसने टी माना, ओके, फिर इसने इसको इंटीग्रेट किया। मेरे ख्याल से इंटीग्रेशन के बाद ये रिजल्ट बच्चों वाला कैलकुलेशन है, आपकी समझ आ जाएगी। और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं करके दिखा दूंगा भाई, ठीक है ना। बच्चों वाले इंटीग्रेशन है, निकल जाएगा आपका। वन माइनस एक्स स्क्वायर को टी माना, एक्स स्क्वायर का इंटी माइनस टू एक्स आया, और टू एक्स के बाद जो है इसकी power minus one by two plus one करते ही ये माइनस के वन बाई टू पावर आएगी, divide by one by two होगा, इस दो से दो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। आगे की तरफ चलते हैं। फाइनली आपके पास जो निकल करके आएगा, कितना निकलेगा भाई, इधर इधर जो होगा ये तो जो का तू निकल करके आया, इधर आपके पास निकला, ध्यान से देखना, माइनस से माइनस भी कैंसिल हो चुका, ए और divided by one minus x square की पावर कितनी है, वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर माइनस वन बाई टू है ना, ये वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये देखो ना power minus one by two है, ओके, इसको मैंने अंडर रूट के अंदर लिख दिया। और अगर आप क्रॉस गुणा करना चाह रहे हो तो क्रॉस गुणा कर लो, इससे तो ये कैंसिल हो जाएगा, y is equal to A और सी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके, कोई आपको डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन के अंदर क्वेश्चन को डालिए, I will help you. Question number next, question number next ये है कि सॉल्व द differential equation. फिर आपको differential equation सॉल्व करना है और differential equation दे रखा है x into x minus one d y by d x minus y is equal to x square into x minus one का कंप्लीट स्क्वायर। ओके, इस differential equation को मैंने सबसे पहले एक्स एक्स माइनस वन से डिवाइड करूँगा, क्यों ये स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर नहीं है। ओके, मैंने इसको एक्स एक्स माइनस वन से डिवाइड करा, dividing by x x minus one, यानी इसके बटे में एक्स एक्स माइनस वन आ, आ चुका वाई के बटे में, और x square x minus one का कंप्लीट स्क्वायर को जब मैं डिवाइड करूँगा, एक एक्स है तो देखो एक एक्स खत्म हो जाएगा, एक एक्स माइनस वन से पावर खत्म हो जाएगी, x into x minus one निकल जाएगा। अब इसकी कंपेयर मैं डायरेक्ट स्टैंडर्ड इक्वेशन से करूँगा। ओके, ये मेरे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन है, इस स्टैंडर्ड इक्वेशन से मैं इसकी कंपेयर करूँगा। कंपेयर करने के बाद मेरे पास जो रिजल्ट निकल कर के आया, the value of P is this and the value of Q is this, बिल्कुल क्लियर। <clears throat> आगे की तरफ चलते हैं। अब मेरे को चाहिए इंटीग्रल फैक्टर। इंटीग्रल फैक्टर का फार्मूला होता है e to the power integration of minus x into x minus one. Okay, अब देखो यहाँ से इसको आंशिक भिन्न के अंदर मैं ब्रेक करूँगा। ब्रेक करने का तरीका दिखा बता रहा हूँ आपको कैसे किस तरीके से ब्रेक करूँगा। मेरे पास है one upon x x minus one, integration कितना है मेरे पास, इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स और एक्स माइनस के वन। एक काम कर लो यार, इसमें से इसको डायरेक्ट घटा घटा लो इंटू डी एक्स, ऐसे है ना, बराबर करके देखो क्या लिखा जा सकता है। इसको लिखो x minus x minus one divided by x into x minus one. Simple सा तरीका है। इस स्टेप के अंदर से इसको घटा लो, ऊपर तो वन लाना है ना मेरे को, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन का प्लस वन हो जाएगा और इंटू डी एक्स। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको अलग अलग के बटे में डाल लूँगा और उसका रिजल्ट निकाल लूँगा। अलग अलग के बटे में कैसे डाल लूँगा, integration of x divided by x x minus one minus integration of x minus one divided by x into x minus one. D x तो साथ चल ही रहा है, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। मेरे पास कितना बचेगा यहाँ से, मेरे पास ये बच करके जो आएगा कितना बचेगा भाई, मेरे पास बचेगा integration d x divided by x minus one बचेगा, minus integration d x divided by कितना बचेगा, एक्स हो जाएगा, यही तो बचेगा ना, समझ में आ रही है ना, एक्स माइनस वन और एक्स बचा। ओके, देखते हैं, यही मैंने यहाँ लिखा, देखो मेरे पास वही बच रहा है सेम डिक्टो, ये देखो एक्स माइनस वन बच रहा है और वन अपॉन एक्स बच रहा है। ये देखो आप, this is x minus one और वन अपॉन एक्स। मैंने पहले वाले स्टेप को इंटीग्रेट करा जो कि लॉग एक्स माइनस वन है, दूसरे वाले स्टेप को इंटीग्रेट करा जो कि लॉग एक्स है। मैंने इसके ऊपर लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करी। लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करने से आपको पता है ये जो log m upon n, m minus n, m upon n के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो माइनस का निशान है मैंने इसको पहले अंदर मल्टीप्लाई करा, यानी लॉग एक्स तो पॉजिटिव हो चुका, log x minus one negative हो चुका। यहाँ मैंने लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करी, ओके, ये log x upon x minus one हुआ, ये दोनों आपस में cancel, x upon x minus one आ चुका। मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं। This is my integral factor, ये मेरा इंटीग्रल फैक्टर है। This is I F, ओके, फार्मूला होता है वाई गुना integral factor is equal to Q Guna integral factor into d x. Okay, ये तो मेरे पास इंटीग्रल फैक्टर की वैल्यू है, क्यू की वैल्यू देख लेता हूँ कितनी है। <coughs> क्यू की वैल्यू है सीधी सीधी, क्यू की वैल्यू है x into x minus one. Okay, चलो इंटीग्रल फैक्टर के अंदर मैंने क्यू की वैल्यू, सॉल्यूशन के अंदर मैंने क्यू की वैल्यू डाली, integration of x into x minus one, this the value of Q and this is my integral factor. X minus one से एक्स माइनस वन कैंसिल, यह आया मेरे पास एक्स स्क्वायर, और इधर वाला जो का तू y into x upon x minus one, x square को इंटीग्रेट करा एक्स की power three upon three. Okay, this is my required solution. Okay, आप यहाँ चाहो तो आंसर भी लिख सकते हो। क्लियर है ना? कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन के अंदर डालिए, I will help you. Question number next, question number next ये कह रहा है कि भाई ये वी पार्ट है। ओके, डायरेक्टली जो है पहले वी पार्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर एक्चुअल में है क्या, इसका चौथा पार्ट पीछे जाना पड़ेगा हम लोगों को। देखो चौथा पार्ट क्या है, differential equation का जो चौथा पार्ट है वो ये वाला क्वेश्चन है, है ना। यानी एक्स एक्स माइनस वन से मैं इसको क्या कर दूंगा, चौथे वाला, चौथे वाला ये है और पांचवें वाला ये है, देख लेंगे कौन चौथे वाला पार्ट है कि पांचवें वाला पार्ट है। ये वाला पार्ट सॉल्व करता हूँ मैं। मेरे को दोनों x into one minus x square से डिवाइड लगाना पड़ेगा या x into x minus one से डिवाइड लगाना पड़ेगा। ओके, चलते हैं अगले वाले पार्ट की तरफ, जो भी है मेरा पार्ट। ये तो मैं निकाल चुका था। ओके, सॉल्व हो गया था। ये है क्वेश्चन, <coughs> यानी पांचवा पार्ट है। एक्स स्क्वायर माइनस वन से जब मैं इसको डिवाइड लगाऊंगा, आप क्वेश्चन पूरा देख लेना, और मैं आपको जो है ना ये मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर ये नोट्स भी डाल दूंगा। ओके, एक्स स्क्वायर से x into x square minus one से डिवाइड लगाने के बाद मेरा differential equation ये निकल करके आएगा। क्लियर, समझ आती है मेरी बात? अब इस differential equation की मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करूंगा। मेरे पास पी ये है, d y by d x, P y is equal to Q, P की वैल्यू ये निकल जाएगी। बच्चों वाली बात है, ये पी है और ये क्यू है, ये मेरे पास क्यू हुआ। आगे की तरफ चलते हैं। अब यहाँ से मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क दूंगा, ठीक है ना। अब पी जो है, जो भी मेरे पास ये पी है, अब ये जो पी है इसको सॉल्व करने से पहले आप क्या करो, ये आपके पास पी है, इसको आंशिक भिन्न यानी पार्शियल फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट कर लो। ओके, पार्शियल फ्रैक्शन ये निकल करके आएंगे इसके। बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन है, आधे घंटे की कैलकुलेशन है, बच्चों वाली बात है, ट्वेल्थ क्लास के मेथड से।
आप इसको पार्शियल फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। और फिर मैंने integration of P d x निकाला। देखो इसका तो माइनस के लॉग एक्स आ जाएगा, इसका one upon two log x minus one आ जाएगा, इसका one upon two log x plus one आ जाएगा। इन तीनों पर लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करने के बाद मेरे पास फाइनली ये रिजल्ट निकल करके आएगा, यहाँ से ये वाला रिजल्ट। लॉग प्रॉपर्टी अप्लाई करूँगा मेरे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। बच्चों वाली कैलकुलेशन है, कोई इतनी लंबी चौड़ी नहीं है। अब फिर मैं <laughs> वही फार्मूला लगाऊंगा, वाई गुना integral factor is equal to Q into into integral factor into d x. Okay, देखता हूँ क्या आता है मेरे पास। <coughs> मेरी तबीयत ठीक नहीं है यार, इसलिए मेरा काम नहीं चल पा रहा है। यहाँ है क्या? ओके, यहाँ है वो, इससे पहले या एक काम कर लेना यार, इसको सॉल्व करके देखना, डाउट होगा तो मेरे से पूछ लेना। ओके, खुद से सॉल्व करना आप।